हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का आपके अपने channel learn with engineer Rajneesh Mishra पर फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग भारत के भूगोल में भारत की मिट्टियाँ डिस्कस करेंगे। चलिए प्रारंभ करते हैं। मिट्टी या सॉइल, धरातल का सबसे ऊपरी भाग मृदा कहलाता है। मिट्टी को मृदा कहेंगे हम लोग, तत्सम है उसका, जिसका निर्माण चट्टानों के टूटने तथा अपरदन के फलस्वरूप हुआ है। मृदा किसानों की अमूल्य संपदा है, जिस पर समस्त प्रकार के कृषि कार्य होते हैं। आगे चलते हैं। मृदा परिच्छेदिका, सॉइल प्रोफाइल, ये क्या होता है? किसी भी भूमि की ऊर्ध्वाधर परत में पाए जाने वाले क्षैतिज संस्तर के समूह को मृदा परिच्छेदिका कहा जाता है। क्षैतिज संस्तर मतलब हॉरिजन। इस परिच्छेद में निम्न संस्तर पाए जाते हैं। चलिए देखते हैं कौन-कौन से। पहला देखें, हॉरिजन ए या संस्तर ए, यह मृदा परिच्छेदिका की सबसे ऊपरी परत होती है। इस परत को शीर्ष मृदा या ऊपरी मृदा भी कहा जाता है। यह संस्तर सर्वाधिक उपजाऊ होता है। इसमें पौधों की जड़ें फैलती हैं। इसमें ह्यूमस की अधिकता होती है। यह कृषि के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। अगला देखें, हॉरिजन बी या संस्तर बी, यह ए स्तर के ठीक नीचे होता है। इसे अधोमृदा या उपमिट्टी कहा जाता है। इसमें अधिकांशतः चिकनी मिट्टी पाई जाती है। इसमें ह्यूमस तथा वायु की मात्रा कम पाई जाती है। वर्षा का जल ए स्तर से होता हुआ बी संस्तर पर एकत्र होता है। इस प्रकार बी स्तर जल भंडारण का कार्य करता है। ठीक है, हॉरिजन ए से होते हुए पानी बी पे आता है और वहाँ पे उसका भंडारण हो जाता है, पानी एकत्रित हो जाता है। चलिए आगे चलते हैं। हॉरिजन सी, यह मृदा परिच्छेदिका में बी संस्तर के ठीक नीचे पाया जाता है। इस परत में केवल लंबी जड़ों वाले पौधों की जड़ें पहुंचती हैं, जैसे मरुस्थलीय प्रकार की वनस्पतियों की जड़ें। आगे आते हैं, हॉरिजन डी या संस्तर डी, यह मृदा परिच्छेदिका में सबसे निचला संस्तर होता है। इसमें बड़े-बड़े कंकड़ आदि पाए जाते हैं। इसमें ना तो पौधों की जड़ें हो पहुंचती हैं और ना ही इस संस्तर में कोई जैविक क्रियाएं होती हैं। ठीक है, ये आपके हॉरिजन हो गए। चलिए आगे जाते हैं। मृदा के संगठन, कंपोजिशन ऑफ सॉइल। ह्यूमस या कार्बनिक पदार्थ पाँच से दस प्रतिशत होते हैं। खनिज पदार्थ चालीस से पचास सॉरी चालीस से पैंतालीस प्रतिशत होते हैं। मृदा जल पच्चीस प्रतिशत होता है। मृदा वायु पच्चीस प्रतिशत होती है।
भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद नई दिल्ली में है जो ने भारतीय मिट्टियों को आठ प्रमुख तथा सत्ताईस उप प्रमुख प्रकारों में बांटा है। तो आठ जो प्रमुख प्रकार हैं इनको हम लोग डिस्कस कर लेते हैं, ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। पहला देखते हैं लाल मिट्टी या रेड सॉइल। इस मिट्टी का विस्तार अधिकतर काली मिट्टी के समीप पाया जाता है। इसका लाल रंग क्यों होता है? इसमें मौजूद आयरन ऑक्साइड के कारण होता है। ठीक है, इसमें जो आयरन ऑक्साइड होता है उसी के कारण इसका रंग लाल होता है। यह मिट्टी कम उपजाऊ होती है। इसका विस्तार कर्नाटक, बुंदेलखंड पठार, छोटा नागपुर पठार, अरुणाचल प्रदेश, आंध्र प्रदेश, पूर्वी केरल तथा पश्चिमी तमिलनाडु में पाया जाता है। इसमें होने वाली फसलों की अगर बात की जाए तो उसमें आलू, मोटे अनाज, दलहन, कपास, गेहूं आदि प्रमुख हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट चलते हैं। काली मिट्टी या ब्लैक सॉइल। इस मिट्टी का निर्माण ज्वालामुखी उद्गार से निकलने वाले क्षारीय लावा से हुआ है। इस मिट्टी में जल धारण करने की क्षमता अधिक होती है। इसका रंग काला तथा कणों की बनावट बहुत महीन होती है। इसके सूखने पर इसमें दरारें पड़ जाती हैं। इसमें चूने की मात्रा सर्वाधिक होती है। इसमें नाइट्रोजन तथा फास्फोरस की कमी पाई जाती है। इसका विस्तार कहाँ है भारत में? महाराष्ट्र सबसे ज़्यादा है, मध्य प्रदेश, उत्तरी कर्नाटक, पश्चिमी आंध्र प्रदेश तथा दक्षिणी गुजरात में इस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है। इसमें होने वाली फसलों में कपास, गन्ना, तंबाकू, सोयाबीन प्रमुख हैं। यह भारत के पाँच लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल पर फैली है। कपास ज़्यादा याद रखेंगे हम लोग, इस पे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। काली मिट्टी किसके लिए प्रसिद्ध है? कपास के लिए। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। लैटेराइट मिट्टी या लैटेराइट सॉइल। यह मिट्टी गर्म तथा आर्द्र क्षेत्रों में पाई जाने वाली मिट्टी है। इसका उपजाऊपन अपेक्षाकृत कम होता है। इसका विस्तार पश्चिमी घाट पर्वत के पश्चिमी ढालों पर महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरल, मेघालय, उड़ीसा तथा पश्चिम बंगाल में पाया जाता है। इसमें उगाई जाने वाली फसलों में चाय, सिनकोना, कहवा, मोटे अनाज प्रमुख हैं। इसमें चूना, फास्फोरस, पोटाश की कमी पाई जाती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट चलते हैं। अगला है आपका इसी मरुस्थलीय मिट्टी या डिजर्ट सॉइल। यह कम वर्षा वाले क्षेत्रों में पाया जाता है, मरुस्थल नामी है। इसका विस्तार पश्चिमी राजस्थान, उत्तर गुजरात, दक्षिणी हरियाणा तथा पश्चिम उत्तर प्रदेश में पाया जाता है। इस मिट्टी में कम पानी की आवश्यकता वाली फसलें उगाई जाती हैं, परंतु वर्तमान समय में सिंचाई के द्वारा सरसों, मूंगफली, ज्वार, बाजरा तथा दलहनी फसलें उगाई जाती हैं।
आगे आते हैं क्षारीय मिट्टी या अल्कलाइन सॉइल। यह शुष्क तथा अर्धशुष्क भागों में पाई जाने वाली मिट्टी है। इसे अलग अलग नामों से जाना जाता है, जैसे थूर, ऊसर, रेह, कलहर, चोपन इत्यादि। इसका विस्तार कहाँ है? उत्तरी बिहार, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, पंजाब, राजस्थान में इसका विस्तार है। इस पर उगाई जाने वाली प्रमुख फसलों में तंबाकू, गन्ना और गेहूं आते हैं। नेक्स्ट आ जाइए पर्वतीय मिट्टी। पर्वतीय मिट्टी में आइए देखते हैं। पर्वतीय मिट्टी में चलिए देखते हैं माउंटेन सॉइल या पर्वतीय मिट्टी। इस मिट्टी का विस्तार जम्मू कश्मीर, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, सिक्किम तथा अरुणाचल प्रदेश में पाया जाता है। इस मिट्टी की परत अन्य मिट्टियों की तुलना में पतली होती है। इस मिट्टी में होने वाली प्रमुख फसलों में सेब, अखरोट, चाय तथा अन्य फल आते हैं। नेक्स्ट आइए जैविक मिट्टी या ऑर्गेनिक सॉइल। यह सामान्यतः आर्द्र क्षेत्रों में पाई जाने वाली मिट्टी है। इसमें जैविक तत्वों की अधिकता होती है और इसका रंग काला होता है। इसका विस्तार तटीय उड़ीसा, सुंदरवन डेल्टाई क्षेत्र, केरल, तमिल तमिलनाडु में पाया जाता है। इसमें होने वाली प्रमुख फसल चावल है। नेक्स्ट आइए जलोढ़ मिट्टी या एलुवियल सॉइल। इसका निर्माण नदियों द्वारा लगाई गई कांप के जमने से हुआ है। इसमें नाइट्रोजन की कमी, पोटाश तथा चूने की अधिकता होती है। इस मिट्टी का विस्तार पंजाब, हरियाणा, बिहार, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल, असम तक है। इसमें होने वाली फसलें कौन सी हैं? गेहूं, चावल, गन्ना तथा जूट प्रमुख हैं। ये दो प्रकार की होती है, बागर जलोढ़ जलोढ़ मिट्टी तथा खादर जलोढ़ मिट्टी। मिट्टी बागर में किसको बोलेंगे? पुरानी जो जलोढ़ मिट्टी होती है उसको बोलेंगे, और नवीन या नई जो जलोढ़ मिट्टी होगी वो खादर जलोढ़ मिट्टी होगी, और खादर अधिक उपजाऊ होती है। ठीक है, नेक्स्ट ये इस मैप से देखिए आप समझ सकते हैं मिट्टी कहाँ कहाँ पे होती है। इसका स्क्रीनशॉट लेके देख लें, इसमें सारी चीज़ें हैं, पर्वतीय मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी, लाल मिट्टी, काली मिट्टी, लेटराइट मिट्टी और मरुस्थलीय मिट्टी। तो सारी चीज़।